Hello Friends, आज हम पढ़ने वाले हैं पोवम The Road Not Taken by Robert Frost ये क्लास 9 की एक पोवम है, ये पोवम बहुत ही simple words में लिखिया और इसका एक deep meaning है इस बंदे के बारे में एक मज़ेदार बात ये है कि ये है बंदा अमेरिका का बट इनके काम पहले publish हुए इंगलेंड में और वहाँ जादा popular हुए वहाँ popular हुने के बाद लोगों को अमेरिका में पता चला कि यार ये तो अपने खेत की चुड़िया है परन देवाज आके दे दिये तब फिर अमेरिका के लोगों ने इनकी पोवम को और इनके works को पढ़ना चलू किया टैलेंट तो मेरे अंदर भी बहुत भरा हुआ है इंडिया वाले कदर कर लें तो अच्छा है ऐसा नहों कि डॉनल्ड ट्रॉम्प का फोन आजाए भुले मैडम आप तो अमेरिका आजाओ इस पोवम एस सिंबॉलिक इसमें जो रोड है वो आपकी लाइफ को रेक्रिजेंट करती है और रोड क्या होता है यह आगे जाके दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है तो ऐसे हमारी जाना है यह उस वाले रास्ते पे जाना है यह उस वाले रास्ते पे जाना है एक। अब यह rhyming scheme है, that is A, B, A, A, B, अब यह rhyming scheme कैसे decide होती है, इसको जब हम first stanza पड़ेंगे तो आपको clear हो जाएगा, so let us begin with the first stanza, two roads diverged in a yellow wood and sorry I could not travel both and be one traveler long I stood and looked down as far as I could to where it bent in the undergrowth अब अगर आप first, third और fourth line की last words को देखें, so they rhyme like would, could and stood और अगर second और fifth line के last words को देखें, so they are both and undergrowth so that is how we decide the rhyming scheme, that is A, B, A, A, B, यह poet एक बार एक रास्ते से जारा होता है, और यह रास्ता आगे जाके दो रास्तों में डिवाइड हो जाता है, अब यह जो रास्ता है, यह जंगल में से जारा है, अब उस जंगल में जो पेड हैं उन पे पतियां yellow color की हो चुकी हैं, इसका मतल तब की fall का season है, अब वो जो poet है, वो एक रास्ते को दूर तक देखते रहता है, जब तक देखते रहता है, जब तक की वो आगे जाके मुडने जाता है, अब है तो वो एक ही traveler, तो रास्ता तो वो एक ही चूस कर सकता है, अब इसके आगे की कहानी second stanza में, then took the other as just as fair and having perhaps the bitter claim wanted where, though as for that the passing there had won them really about the same, अब इसमें, पोएट ने जिस रास्ते को पहले बड़ी ही दूर तक निहारा था, उसको छोड़के भाई दूसरे पे निकल लेता है, उसको ऐसा लगता है कि जो दूसरे वाला है न, ये ज़्यादा interesting है और ज़्यादा promising है, ऐसा इसलिए क्योंकि उस इसलिए की जो घास होती है, वो उसको थोड़ी ज़्यादा ग्रीन दिखती है, हलाकि आगे जाके उसको लग जाता है कि दोनों रास्ते लगभग सेम ही हैं, and both that morning equally lay, in leaves no step has trodden black, oh I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back, अब थोड़ी दूर चलने के बाद उसको ये realize हो जाता है, कि वो जो दोनों रास्ते हैं, वो लगभग बराबर ही हैं, पहले जिस रास्ते पे उसको लग रहा था कि यहां की घास जादा है, यहां के पत्तों पे किसी के पैर नहीं पड़ें, तो अब उसको लगता ह है, कि हो सकता है, कि वो वापस कभी इस रास्ते पर न आ पाए, पोईट यहां पे इसा, इसलिए कह रहा है, because one path leads to another path, एक पाद आप जिस रास्ते पर चलना चालो कर चुके हैं, तो दूसरे रास्ते पर जाना पॉसिबल नहीं होता, अब यह जो पोईट है, यह सोच रहा होता है, कि आज से बहुत सालो बाद, मैं गहरी सांस लूंगा और बोलूंगा कि देखो तुमारा बाद, भाई एडविंचरस था, उसने वो रास्ता चुना, जो किसी ने नी चुना, और देखो आज वो कितना सक्सेस्फुल हो गया है, और किस मुकाम तब पहुच गया है, अब इस भाई ने दोस्त और दोस्त की गर्फ्रेंड में से दोस्त को चुना, और आगे जाके, उससे भी एक ब्योटिफुल लड़की पटाई, इसलिए वो कह पा रहा है, कि आज वो जादा सक्सेस्फुल है, इस पोव में पोएट ने हमें ये बताया है, कि लाइफ में आपके पास दो आप्शन होते हैं, एक आप्शन वोही गिसा पिटा पुराना सा, जो बहुत सारे लोग दूसरा ओप्शन होता है, जो कि लेस एक्सप्लोड होता है, थोड़ा इंट्रिस्टिंग, थोड़ा रिस्की, क्योंकि उसमें आपके पास कुछ नया और बड़ा करने का चांस होता है